जय माता रानी दोस्तों, मैं नीता आपका अपने चैनल neeta Vikram में स्वागत करती हूँ। माँ जगदम्बा के नाम का जयकारा लगाएं, कमेंट सेक्शन में जय माता रानी लिखें। आपके हर काम बनने लगेंगे, आप मस्त हो जाएंगे और आपको सफलताएं मिलने लगेंगी। आपके जीवन का ग्रहण आज दूर हो जाएगा, क्योंकि आज है गुप्त नवरात्रि का तीसरा दिन और 14 फरवरी 2021 की तारीख, माघ मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि, रविवार का दिन है। इस दिन पे हम फिटकरी का एक अचूक उपाय आपके लिए लेके आए हैं। आपके जीवन में प्यार, पैसा, विवाह संबंधी हर तरह की तकलीफें इस उपाय को करने से दूर हो जाएंगी। नौकरी नहीं मिल रही है तो नौकरी भी मिल जाएगी। जल्दी से neeta Vikram चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो के नीचे बने हुए लाल रंग के सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करिए, बाजू में बनी हुई घंटी के आइकन को प्रेस करिए, इससे आपको सभी वीडियो के नोटिफिकेशन मिलेंगे। फिटकरी दोस्तों, जिसे हम इंग्लिश में एलम भी कहते हैं, फिटकरी का प्रयोग पानी साफ करने के लिए होता है। फिटकरी का प्रयोग औषधि के रूप में होता है। फिटकरी जब कहीं चोट लग जाती है या कट जाता है तो खून रोकने के लिए भी इसका प्रयोग होता है। परंतु एस्ट्रोलॉजी में या ज्योतिष शास्त्र में फिटकरी का एक अचूक प्रयोग आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ। कई बार हमारी जन्म कुंडली में राहु की इस प्रकार की व्यवस्था होती है जिसके कारण राहु आपकी ज़िंदगी में नाना प्रकार के उपद्रव लेके आता है, नौकरी छुड़वा देता है, परिवार में कलेश करा देता है, विवाह में दिक्कतें ले आता है। बहुत सारी जगह आपको बदनामी का सामना करना पड़ता है या आपके लिए फेवरेबल कंडीशंस नहीं रहती। यदि आपको लगता है कुछ भी चीज़ आपके फेवर में नहीं है, लोग आपको नहीं समझ रहे हैं और या आप लोगों को नहीं समझ रहे हैं, तो आपको राहु को अपने आप से दूर करना पड़ेगा, क्योंकि जब तक आपके पास राहु का इफेक्ट रहेगा लोग आपसे कनेक्ट नहीं कर पाएंगे। उन्हें ऐसा लगेगा वो बोल कुछ रहे हैं और आपको समझ में नहीं आ रहा। तो यदि आप चाहते हैं सब लोग आपकी बात मानें, आपके साथ अच्छा व्यवहार करें या आपके काम बनने लग जाएं, तो अपने ऊपर से राहु के इफ़ेक्ट को दूर कर दीजिए। अब दोस्तों, राहु का इफ़ेक्ट हम सबकी बॉडीज़ में होता है। ये विशेषकर उन लोगों के ऊपर ज़्यादा होता है जो सुबह आठ बजे के बाद तक सोते रहते हैं। यानी सुबह देर तक सोना आपके राहु को प्रबल कर देता है और सूर्य को कमज़ोर करता है। तो सबसे पहली बात है, आपको सुबह के समय जल्दी उठना है, यानी आठ बजे से पहले उठना है, स्नान इत्यादि करना है और सूर्य देव को जल देना है। देख लीजिए, बहुत आसान सी रेमेडी है, परंतु इस रेमेडी के करने से आपको मिलेंगे चमत्कारी लाभ। अब हम बात करते हैं फिटकरी के उपाय के लिए। फिटकरी आप ले लें, मार्केट से टुकड़ा ले आएँ और अपने घर में जो गैस पे तवा है, तवे को रख लें। कोई भी लोहे का बर्तन, लोहे का बर्तन नहीं हो तो जिस भी बर्तन में आप खाना बनाते हैं उसको गर्म कर लें और उसके ऊपर आप थोड़ी फिटकरी डाल दें। देखिएगा एकदम उछलने लगेगी, वो लिक्विड हो जाएगी, पानी बन जाएगी। फिर जब आप इसे बंद कर देंगे तो वो जो लिक्विड फिटकरी है वो धीरे-धीरे जम जाएगी। आप उसे भुरभुरा कर लें, वो एकदम इतनी ज़्यादा सॉफ्ट हो चुकी होगी कि अब उसका पाउडर बन जाएगा।
ये जो फिटकरी है, जो फिटकरी का पाउडर आपने इसे गैस पे पका के बनाया है, इसे आपको हर दिन सुबह आठ बजे के पहले ब्रश करना है। बिल्कुल बिना भूल चूक के, आपको बिना रुके हुए ये उपाय करीबन 43 डेज़ तक करना है। आप प्रतिदिन इस फिटकरी के पाउडर को अपने दांतों पे लगा के ब्रश करिए, यानी आप उससे अपना मुंह साफ करिए। देखिएगा आपका राहु गायब हो जाएगा और आपके जो काम नहीं बन रहे हैं, कामों की जो अड़चने हैं वो भी गायब हो जाएंगी। राहु जिस तरह से आपको परेशान कर रहा था, आपके जीवन में उपद्रव मचा रहा था, सभी उपद्रव शांत होने लगेंगे। घर वाले आपको प्यार करने लगेंगे, नौकरी में आपको मान सम्मान मिलने लगेगा और नौकरी में तरक्की भी मिलेगी। बहुत ही असरदार उपाय है। इसके अलावा रविवार के दिन जितने घर में लोग होते हैं सभी को अपने माथे पे चंदन का तिलक लगाना चाहिए। ये कार्य कोई भी घर का एक व्यक्ति कर सकता है। चंदन का तिलक बना ले और घर के सभी लोगों के माथे पे लगा दे। देखिएगा राहु भाग जाएगा। आपके घर में यदि बिना बात के झगड़े होते थे, घर में दरिद्रता थी, वो भी दूर हो जाएगी। कई बार लोग बाग अनचाहे झगड़ों, अनचाही गरीबी से परेशान होते हैं, उन्हें पता ही नहीं होता कि घर में रखी हुई छोटी सी चीज़ उनके घर की गरीबी को दूर कर देगी। तो चंदन आप घोल लें और घर के सारे लोगों के माथे पे लगा दें। माथे पे लगा हुआ चंदन आपके गुरु को अच्छा करता है, आपके सूर्य ग्रह को अच्छा करता है और आपके जीवन में जो भी काम आपके हैं वो नहीं बन रहे हैं तो वो ज़रूर बनने लगेंगे। आप सिर्फ संडे के दिन घर के सभी लोग चंदन ज़रूर लगाएं। संडे यानी रविवार का दिन जो कि कल है। हाँ, अब हम बात करते हैं तीसरे उपाय की। गुप्त नवरात्रि चल रही है, हम लोग कई तरह की पूजा पाठ अर्चना कर रहे हैं। इसमें है राम रक्षा स्तोत्र का जाप। दोस्तों, राम रक्षा स्तोत्र जिसे हम राम कवच भी कहते हैं, इसको राम रक्षा स्तोत्र को जब आप पढ़ते हैं, यदि आप नवरात्रि में इसके नौ बार पाठ करते हैं तो आपका राम रक्षा स्तोत्र सिद्ध हो जाता है, जिससे आपको कभी भी इसकी ज़रूरत पड़े आप इसका एक बार पाठ करें तो आपके काम बनने लगते हैं। तो इस नवरात्रि में जो लोग बहुत सारी पूजा अर्चना नहीं भी कर पा रहे, उन्हें कम से कम नौ बार राम रक्षा स्तोत्र का पाठ ज़रूर करना चाहिए। इस पाठ को करने से जगदम्बा प्रसन्न हो जाती हैं और अपने भक्तों को निर्भय होने का वरदान देती हैं। दोस्तों, संडे का दिन है, गौ माता को भोजन तो ज़रूर कराना है और साथ साथ नवरात्रि चल रही है। मैंने अपने पहले वीडियो में आपको बताया हुआ है, नवरात्रि में गाय, कुत्ते, कौवे इन सबको भोजन देने से पितृ प्रसन्न होते हैं। पितृ यानी हमारे पूर्वज प्रसन्न हो जाते हैं और हमारे कार्य बनने लगते हैं। तो आज एक दिला गुड़ गेहूं की बनी हुई रोटी, आप ये दोनों चीज़ें गौ माता को ज़रूर खिलाएं। इसके अलावा कुत्ते को, कौवे को भी दान ज़रूर निकालिए। देखिए, नवरात्रि के दिन बहुत ही ऑस्पिशियस होते हैं और गुप्त नवरात्रि पूजा साधना के लिए विशेष महत्व रखती है। हम लोग कई बार पूजा साधना नहीं कर पाते, परंतु अपने कर्मों को शुद्ध कर सकते हैं। खाने की शुद्धि के लिए खाने का दान देना बहुत ज़रूरी है। जो लोग अनाज का दान नहीं देते या दूसरों को अनाज नहीं देते, उनके शरीर में कई तरह की बीमारियां आती हैं। तो यदि आपको भी लगता है कि आपको अलग-अलग तरह की बीमारियां हो रही हैं, पशुओं को खाना खिलाना शुरू कर दीजिए, सेवा करिए, देखिएगा आपके रोग बहुत ही जल्दी शांत होने लगेंगे या आपको कोई ना कोई उपाय और हल मिल जाएगा अपने शरीर से रोगों को दूर भगाने का, और बाकी आपके जीवन में तरक्की भी आपको ज़रूर प्राप्त होगी। दोस्तों, संडे का दिन मौज मस्ती का दिन होता है, परंतु संडे के दिन इसके अलावा एक विशेष कार्य और करा जाता है। इस दिन पे श्रीहरि नारायण को प्रसन्न करने के लिए दिया जलाया जाता है। ये दिया आप अपने घर के मेन मेन गेट के बाहर दोनों तरफ जलाएं, क्योंकि इस प्रकार से दिया जलाने से आपके घर का सूर्य मजबूत होता है। कई कई लोग तो इस दिन पे एक चौमुखा यानी चारों दिशाओं को प्रसन्न करने वाला दीपक बनाते हैं और उसे पीपल के पेड़ के नीचे रख के आते हैं, जिससे कि चौमुखे प्रकाश के कारण उनके घर में सदैव माँ लक्ष्मी का वास हो जाता है। जिन लोगों के घर में वास्तविकता में धन की कमी चल रही है, उन्हें इस प्रकार का चौमुखा दीपक यानी एक ही दिए में चार तरफ की बत्ती जला के बड़ा दिया बनाना चाहिए और इस दिए को पीपल के वृक्ष के नीचे रख के आना चाहिए। देखिए, धन, मान सम्मान, नौकरी, परिवार के लोगों से जुड़ी हुई हर परेशानी एक ही दिन में आप ठीक कर सकते हैं। और साथ ही साथ यदि आप चाहते हैं लोग बाग एकदम आपका खूब मान सम्मान करें, तो रविवार के दिन आप नमक मत खाइए। एक दिन नमक नहीं खाएंगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, इस दिन नमक मत खाइए और देखिएगा इस दिन पे नमक नहीं खाने से आपके मान सम्मान में बढ़ोतरी होने लगेगी। इस दिन पे आप मीठा भोजन कर सकते हैं, कोई भी भोजन करिए। कई लोग रविवार का उपवास भी करते हैं, वो मेरा वीडियो देख सकते हैं neeta Vikram चैनल पे जाके कि रविवार का व्रत कैसे करा जाए। और अभी नवरात्रि चल रही है तो माँ का प्रतिदिन पूजन करिए, माता के लिए जाप करिए और इस समय पे बीज मंत्र का जाप करने से विशेष फल की प्राप्ति होती है। ओम ऐं ह्रीं क्लीं नमः चंडिकाय या फिर ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे, इस महामंत्र का जाप आप सभी को करना है।
ये जाप आप पाँच माला, ग्यारह माला या इससे ज़्यादा भी कर सकते हैं। इस जाप के करने से दुर्गा माँ भगवती हम सबको अपनी शरण में ले लेती हैं और हम सबका कल्याण करती है। पूजा में कई बार हमसे गलती हो जाती है, भूल चूक हो जाती है, उसके लिए सदैव क्षमा प्रार्थना करें और माँ जगदम्बा के चरणों में अपना ध्यान लगाएं। ऐसा करने से आपको विशेष फल की प्राप्ति होती है और जो उपाय मैंने आपको बताए हैं वो ज़रूर करिए। सात्विक उपायों के करने से जीवन में सफलता मिलने के चांसेस बढ़ने लगते हैं। और दोस्तों, बाकी झटपट उपाय पता करने के लिए आप मुझे neeta Vikram के इंस्टाग्राम हैंडल पे भी फॉलो कर सकते हैं। इसी प्रकार मुझसे जुड़े रहिए और अपने जीवन से संबंधित नए-नए उपाय जानते रहिए। अगली बार एक नया वीडियो लेके आपसे जल्दी ही मिलूंगी। जय माता रानी दोस्तों।